हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मंजुराज रेसिपी आज मैं आपके लिए ओयल फ्री वेज टोस्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत ही ज्यादा हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है तो चलिए इसको शुरू करते ही बिना तेल में दो तरीके से मैंने बनाई है तो हम सब से पहले आधा कटोरी बेशन लिए आधे कटोरी बेशन में हमारी है रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनकर त्यार होगी अब मैं इसमें जोपर बि french ब्रद या कब शिमोन लियुए और मैंने दो फ्र जान और टेस्म लेज ले लिए और आपको कजर आप के पास उपर नहीं है तो आप कद्दुकस भी कर सकते हैं आधा कटोरी हरा प्याज भी ले लेंगे और मैंने आधा कटोरी बीन्स ली हैं और आपके पास अगर गाजर हो तो आप वो भी ले सकते हैं इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसालाड गाड़ा भी नहीं रखेंगे और बहुत पतला भी नहीं करेंगे और इसको फिर हम पांच मिनट के लिए धक कर रख देंगे ताकि जो हमारे सारे मसाले और बेसन है सब्जियों में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए अब हम ब्रेड लेंगे मैंने ये ब्राउन ब्रेड ली है आ इसे ही मैं दो ब्रेड रख लूँगी और इन है अच्छी तरह से हलकी आच में दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा तेल लगा करके हम इसे सेक लेंगे ये अच्छी दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब तक हम इसे सेकेंगे ये बहुत जादा टेस्टी बिन में भी रख सकते हैं और ये हेल्दी रेसिपी है क्योंकि इसमें बहुत सारी सबजिया मैंने डाल की रखी हैं आपके पास भी जितनी सबजिया हो आप इसमें डाल सकते हैं ये बिल्कुल टेस्ट में ब्रेड पकोड़े की तरह लगती है देखिए बनकर त्यार हो गई है यह मैं निकाल दूंगी और अब मैं दूसरे तरीके से आपको ब्रश बनाना से खाऊंगी टोस्ट जिससे की हमारा ओयल बिलकुल बहुत ही कम ओयल लगता है मैंने एर फ्रायर को प्रिहीट कर लिया है और उसमें एक बटर पेपर में थोड़ा सा तेल लगा करके हम उसको ब पूट करके इसे एर फ्रायर के अंदर रख दूंगी जितने भी एक बार में आएंगे उतने डाल के और बस हलका साथ ओयल उपर से ब्रस से लगा देंगे अब इसको एर फ्रायर में डालेंगे और इसको 200 डिग्री में हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे तो 10 मिनट में ये हमारे बनकर त्यार हो जाते हैं और टेस्ट में बिलकुल बहुत बढ़िया बनते हैं बिलकुल ये नहीं लगता कि इसमें ओयल नहीं है ये हेल्दी है पाँच मिनट में हम इसको बीच में से खोल कर इसे हम पलट देंगे ताकि ये हो गए हैं और इसका कलर देखिए बिल्कुल ब्रेट के जो हमारे टोस्ट हैं वो बिल्कुल बनकर त्यार हो गए हैं और अच्छी तरह से पग गए हैं अंदर तक ऑईली ब्रेट पकोड़े के जगे पर यह एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है और ऑईल इसमें बिल्कुल ही नहीं है आप इसे अपने पसंद से कट कीजिए या बच्चों के टेफिन में रखिए या चाई के साथ इसे सर्फ जैसे भी आपको पसंद हो आप ऐसे खाईए और आप मैं आपको दिखाऊंगी यह देखिए मैंने पहले एर फ्रेयर वाले रखे थे ब्रेट के टोस्ट और आप यह मैंने जो तवे में सेखे थे वो रखे हैं तो ये दोनों के दोनों बन चुके हैं आप इसे लाल चटनी ह या फिर sauce के साथ serve कीजिए, बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और ये बहुत ज़्यादा healthy recipe है, oil इसमें बस थोड़ा सा लगा है, लेकिन taste बहुत बढ़िया है, तो आप ऐसी ही और healthy oil free recipe देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए, share कीजिए, like कीजिए, thank you for watching जइ सक्ष्झाओ येंगे चैनल को ये ची और लिए कीजिए, ज्यादा चीजिए, बच्छते लिए उन्हादा इसमेंट सेद्धिए, तो आप दोड़ा है, वे रहुत जएजिए, बच्छते बच्छते हैं, तो आप झाईंगे. झाल झाल